Hello students, very very good evening to all of you बच्चों। तो कैसे हो आप लोग? Hope you all are doing good, fit and fine. तो आज हम लोग मिले हैं, रोज मिलते हैं आठ बजे, वैसे ही हमारा बैच कोर्स है, लेकिन अब हम इसमें अभी आज लास्ट हमारा मॉक टेस्ट टेन होने वाला है। तो मैं आप सभी का स्वागत करती हूं अनअकैडमी, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है, उसके number one channel Let's Crack NEET UG पर, Let's Crack NEET UG पर इस चैनल को जितनी जल्दी हो सकता है स्टूडेंट सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। चलिए, मेरा इंट्रोडक्शन है, मैं हूं आपकी educator doctor Meetu Bhawnani, by profession doctor हूं, सात साल का एक्सपीरियंस है और ये मेरा टेलीग्राम लिंक है जिसको जल्दी से जल्दी स्टूडेंट्स ज्वाइन करिए, जिसको जल्दी से जल्दी क्या करिए स्टूडेंट्स ज्वाइन करिए, ठीक है। हाँ हेलो मिंकू, हाँ hello, hi from me and Minku, ठीक है स्टूडेंट्स। तो अभी संडे को बहुत ही बढ़िया बढ़िया स्पेशल क्लासेस लगाने वाली हूँ, आज लगा दूंगी, उसके बारे में टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगी, ठीक है बच्चों। तो चलो, मेरे साथ बेटर जुड़ने के लिए, पढ़ाई करने के लिए, डाउट क्लियरिंग के लिए, स्टडी मटेरियल के लिए, everything for goodness and wellness, Unacademy learning app को अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में इंस्टॉल करिए और लीजिए neet ug का एक साल का या फिर दो साल का सब्सक्रिप्शन, जो कि बहुत ही ज़्यादा बेस्ट होता है। और कोड को अप्लाई करिए एम बी टेन, कोड को अप्लाई करिए M B ten for ten percent discount और मेरे बैच में आने के लिए। स्पेशल क्लास में आप लोगों को पता है कि आज नहीं लगाई थी स्पेशल क्लास, वैसे neet के बच्चों के लिए मैं रोज़ चार बजे स्पेशल क्लास लगाती हूँ। हेलो एवरीवन, और मैंने उस पर एक सीरीज स्टार्ट करी है दो फॉर्म में, NEET rank up MCQ series common है सारे neet के बच्चों के लिए, जो भी ऑनगोइंग है या ट्वेंटी ट्वेंटी देने भी वाले हैं, अब तो ट्वेंटी ट्वेंटी होने वाला है तेरह तारीख को। And NEET rank up topic based series, तो जो भी एक दिन टॉपिक को पक्का करेंगे उसके एमसीक्यूज स्पेशल क्लास में करेंगे। Getting my point students, is it clear to everyone? तो ये स्पेशल क्लास में रोज चार बजे रहेगा, कुछ भी हो सकता है स्पेशल। अनअकैडमी Learning app पर। ओके, गेटिंग माय पॉइंट? चलिए, आज हमारा मॉक टेस्ट नंबर 10 है। ये neet 2020 जो, अ, Full Syllabus Biology 90 Questions का है, वो मैं आपको एक लास्ट मॉक टेस्ट आज दे रही हूँ। ठीक है स्टूडेंट्स, लास्ट मॉक टेस्ट है मेरी तरफ से। एंड जो ये मॉक टेस्ट है, वैसे तो हम साथ खेलने वाले थे, तो, अ, बच्चों ने कहा कि नहीं मैम 2-3 और, तो हमने कहा कि चलो 7 तो ऑड नंबर जगह पूरा 10 तक लेके जाते हैं। तो आज लास्ट मॉक टेस्ट है, कल भी कुछ अच्छा करेंगे मैं सोच रही हूँ, फिर जैसा भी होगा मैं टेलीग्राम पे आप लोगों को डाल दूंगी। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए बेटा मेंटी नहीं होगा अब, Unacademy Learning App पर लाइव क्विज होंगे, वो भी मैं टाइमिंग प्लान करके आपको आइदर मंडे से पूरा एक स्केड्यूल बना दूंगी। रोज अनअकैडमी लाइव क्विज खेलेंगे, लेकिन उसके लिए आपको Unacademy Learning App को इंस्टॉल करना रहेगा। क्या करना रहेगा स्टूडेंट्स? Unacademy Learning App को अपने फोन में इंस्टॉल करना रहेगा, ठीक है, अपडेटेड वर्जन में। चलिए, हेलो टू ऑल। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन करिए। Colchicine is a cell poison which direct cell division at dash and can induce. चलो बच्चों आ जाओ फटाफट। क्या होगा स्टूडेंट्स इसका? चलिए आंसर इन द हम्म पॉइजन किस डिवीजन को रोकेगा और किस डिवीजन को डायरेक्ट करेगा, बताइए। हाँ, मेटाफेज को रोकेगा और induce polyploidy and induce polyploidy. Is it clear? चलिए, Bohr's effect is related to, A और डी नहीं सी होगा। चलो, Bohr's effect is related to, Bohr's effect पढ़ा है, किस चीज से रिलेटेड है?
हम्म, बोर्स इफेक्ट किस चीज से रिलेटेड है स्टूडेंट्स बताइए? Reduce carbon level, increase carbon dioxide level in blood, oxidize phosphorus level in the blood और reduced, increase carbon dioxide level in the blood. आपने जब कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्टेशन देखा था ब्लड में, तो हम लोगों ने ये चीज कंसिडर की थी कि भाई किस तरीके से बोर्स इफेक्ट अपना अप्लाई होता है by the usage of transportation of carbon dioxide in the blood. चलो, Hisardale is a new breed of sheep developed in Punjab by crossing. Hmm, बताओ, हिसारडेल ब्रीड ऑफ शीप है किससे मिलती है भाई? ये तो डायरेक्ट एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। Merino ram and Bikaneri ewe, ये इन दोनों का ब्रीडिंग प्रोडक्ट है, ठीक है। चलो आ जाओ। Which of the following would be least true of a regulator? Least true of a regulator, हम लोगों ने इकोलॉजी में पढ़ा था रेगुलेटर, कन्फॉर्मर्स, तो क्या होगा बेटा? एक ही जगह नहीं लेते, चैनल एक है जो भी पूछ रहे हैं ना। हम्म, इट में लार्जर ज्योग्राफिक नहीं, कन्फॉर्मर से ज्योग्राफिक एरिया का कोई रिलेशन नहीं है, ठीक है students. It can increase its tolerance limit through acclimatization. Much of its energy budget can be allocated to reproduction. It possesses a constant internal environment. क्या होगा स्टूडेंट्स? भाई रेगुलेटर है, उसको चाहे कुछ भी बाहर का इन्वायरमेंट हो जाए, ठीक है, कुछ भी बाहर का इन्वायरमेंट हो जाए उसको करना ही करना है मेंटेन, तो ज्यादा से ज्यादा एनर्जी रिप्रोडक्शन में लगाएगा। फोटोसिंथेटिक रूट्स अकर इन, बच्चों ये बेहतरीन 90 क्वेश्चन है बायोलॉजी के neet 2020 के लिए। भगवान करे मैं जो क्वेश्चन करा रही हूं उसमें से क्वेश्चन आ जाए तो मजा आ जाएगा, ठीक है।
हम्म, क्या है फिफ्थ का? Photosynthetic roots occur in Tinospora, Cuscuta, Pandanus या मेज। हम्म, बताइए स्टूडेंट्स आंसर। हाँ बिल्कुल पीडीएफ शेयर होती है। टीनोस्पोरा डायरेक्ट क्वेश्चन है, डायरेक्ट एग्जाम्पल है। चलो, the following cell organelle takes part in disappearance of larval organs in frogs during metamorphosis. Hello everyone, hello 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 to all. एक बार बोलिए। अच्छा हाय मधु, एक बार बोलिए। अरे मैं सबको देख लेती हूँ, पर कंसंट्रेशन इस पे रहता है तो नाम तो सबके देख लेती हूँ, ऐसा कुछ नहीं कि नहीं देखती हूँ। हेलो, है ना। हाँ बेटा, वैसे आपको इस पे पहले क्वेश्चन पे कंसंट्रेट करो, एग्जाम नज़दीक है, बिल्कुल नज़दीक है, तो अभी तो इस पे कंसंट्रेट करो। लार्वल ऑर्गन्स ड्यूरिंग मेटामॉर्फोसिस क्या होगा स्टूडेंट? सबसे आसान है ये तो, लाइसोसोम डायरेक्ट देखने से ही बनता है भाई। हम लोग बोलते हैं disappearance of larval organs for during metamorphosis, क्या डिसअपियरेंस का दिखता है? ये वाला, ठीक है। चलिए, read the given statement and select the correct option. Hmm, read the given statement and select the correct option. इसमें बताइए, ये टाइप ऑफ असर्शन रीजन है। बताइए कि GMO potato flavour saver and increase shelf life and better nutrient quality. Okay, this is achieved by reducing the amount of cell wall degrading enzyme polygalacturonase responsible for fruit softening. Hmm, hmm, अब देखो अगर आप इसको पढ़ोगे, okay thank you so much Manish. हाँ बिल्कुल, लाइसोसोम में सुसाइडल होता है, मैं देखती जा रही हूं आप लोगों के। क्या होगा स्टूडेंट सेवन का? भाई अगर आप देखोगे कि फ्लेवर सेवल हाई क्वालिटी का क्यों है, क्योंकि उसका डिग्रेडिंग एंजाइम दिन ब दिन कम कर रहा है, तो असर्शन जो आपका रीजन है वो असर्शन का बेस्ट एक्सप्लेनेशन है, ए वाला। बच्चों वैसे तो ये हमारा ईयर लॉन्ग कोर्स है, तो आज मेरा आखिरी मॉक टेस्ट होने वाला है। कल देखते हैं कुछ और अच्छे हम लोग क्वेश्चंस को करते हैं, ठीक है, और अच्छी चीज़ों को अटेम्प्ट करते हैं कल कुछ, लेकिन फिर हम लोग ईयर लॉन्ग स्टार्ट कर देंगे 12 तारीख से, तो उसमें भी मैराथन, मेगा मैराथन, एमसीक्यूज की सीरीज और बीच-बीच में भी कुछ जो बीच का टाइमिंग हमें दिन में मिलता है उसमें भी मैं कुछ अच्छा आपको दे रही हूँ। एक दो दिन और सोचूंगी कि क्या बेस्ट है, फिर मंडे से स्टार्ट कर लेंगे उसको, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है बच्चों, ये मॉक टेस्ट का सिलसिला चलता रहेगा, आगे वाले बच्चों के लिए भी मॉक टेस्ट चलते रहेंगे, ठीक है। Which of the following is an example of artificial passive immunity? फिर हम लोग एक सीरीज बना लेंगे पूरी मॉक टेस्ट की, मतलब जब नेक्स्ट neet नहीं आता तब तक तो 100, 150, 200 मॉक टेस्ट कर, कर लेंगे हम लोग, ठीक है, ओके। बेटा मैं सबका नाम अभी नहीं बोल सकती हूँ, पर मैं सबके नाम चैट में देख रही हूँ, सबके देख रही हूँ मैं नाम, ठीक है। क्या होगा आर्टिफिशियल पैसिव का, जो बॉडी नहीं बना रही है लेकिन आप बाहर से ले रहे हो, तो इस केस में भाई स्मॉल पॉक्स रिकवर हो जाएगा, पोलियोमाइलाइटिस न्यूबॉर्न में नहीं। लेकिन जब आपको अचानक लोहे से घिस गए और आपको टिटनेस हो गया, टिटनेस का आपको लगता है इंजेक्शन लगवाना चाहिए, तो बाहर से एंटीबॉडीज ले रहे हो। चलो बताओ, which of the following holds true for SA node? बताओ। हाँ हाँ चलो अल्टमास प्रवीण ले लिया भाई तुम्हारा नाम, इतना क्यों सोचते हो, किसी का नाम नहीं लूंगी तो अभी मैं अगर सबका नाम लेने बैठ गई तो क्वेश्चन कैसे करवाऊंगी, खुद ही सोचो। हम्म, खुद ही थोड़ा प्रैक्टिकली सोचो ना, फिर तो neet के बाद तो टाइम ही टाइम है, सबके नाम याद करेंगे बैठकर। बताओ, होल्ड्स ट्रू फॉर pace setter है, पेस मेकर है, वेरी लो नहीं, हाई है, present in left atrium, no, इधर बिल्कुल राइट में अपर है, regulated by the cardiac centre, present in medulla oblongata, बिल्कुल ट्रू चीज ये वाली होल्ड कर रही है, ठीक है, बिल्कुल डरने वाली बात नहीं है, सब अच्छा होगा। Given below are the differences between wind pollinated and insect pollinated flowers. ये आपके विंड पॉलिनेटेड फ्लावर्स हैं, ये आपके इंसेक्ट पॉलिनेटेड फ्लावर्स हैं, ठीक है। अब बताइए, सेलेक्ट द इनकरेक्ट डिफरेंसेस, बताइए। हम्म, क्या होगा?
कौन सा वाला गलत है भाई? ये फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है, फोर्थ है। विंड में कभी भी हैवियर और स्टिकी नहीं हो सकते, ठीक है, तो ये वाला मैच हो गया है। फिर anthers and stigma are inserted and usually exited, नहीं, ये तो गलत है। सेकेंड एंड फोर्थ ओनली, ये दोनों क्या है? इनकरेक्ट डिफरेंसेस है। हम्म The mortality rate of organism following a type third survivorship curve is, आ जाओ बच्चों ज्वाइन करो फटाफट, कम बच्चे हो अभी, ज्यादा से ज्यादा आ जाओ। क्या होगा? The mortality rate of organism following a type third survivorship curve is hmm, fairly constant throughout life, नहीं। Higher in post reproductive years, बिल्कुल नहीं। अनरिलेटेड टू एज, वो तो होता ही नहीं है। Lower after the organism grow into reproductive individuals and become established. चलो, Artabotrys are modified into stiff curved hooks for climbing. बताओ, हम्म, बताओ। For climbing pedicel, for climbing pedicel, ठीक है। चलो, which of the following is incorrect for biosynthetic phase of photosynthesis? जो फोटोसिंथेसिस का बायोसिंथेटिक फेस है उसके लिए इनकरेक्ट है, बताओ। हाँ बच्चों, इधर उधर की कोई फेक न्यूज में बिलीव मत करो, NEET आपका तेरह तारीख को है, ठीक है। जिसको जो लिखना है उसको लिखने दो, इसे मैं तो ध्यान ही नहीं दे रही हूँ।
हम्म, बताओ। हम्म, इनकरेक्ट है। डज नॉट रिक्वायर लाइट, मेटिव होगा। It produces NADPH and ATP, नहीं, इस केस में ये चीज नहीं होगी। Which of the following statements about enzymes are correct? ये पाँच स्टेटमेंट दे रखे हैं, आपको करेक्ट बताना है। हम्म, हम्म, बताओ स्टूडेंट्स, हम्म, क्या करेक्ट है? Enzyme do not alter overall change, बिल्कुल। एंजाइम्स आर प्रोटीन्स, ठीक है। Enzyme speed up reaction by lowering, बिल्कुल ठीक है। एंजाइम हाईली स्पेसिफिक होते हैं। The energy output needed to start a chemical reaction is called activation energy. सारे स्टेटमेंट सही हैं, ऑल ऑफ these, सारे स्टेटमेंट सही हैं, ठीक है। अरे बेटा मैं हिंदी में कैसे ट्रांसलेट करूँगी इसको, इतना पॉसिबल ही नहीं है कि मैं इसको हिंदी में ट्रांसलेट कर लूँ। कैसे हिंदी में ट्रांसलेट करूँ बताओ। हम्म, बताओ 15 का। Which of the following is a connecting link between phylum Annelida and Mollusca? Example based question है। हम्म, Yes, it is simple. Neopilina, Neopilina. If map distance between genes P Q, P and Q is 3 unit, between P and R is 9 units and between Q and R is 6 unit, the order of genes on the linkage map can be traced as follows. बताइए, हम्म, बताओ क्या होगा 16 का? भाई पी क्यू के बीच में 3 यूनिट है, ठीक है, क्यू एंड आर के बीच में आपका पी एंड आर के बीच में 9 यूनिट है और ये 6 यूनिट है। तो किस तरीके से प्लॉट होगा ग्राफ? हम्म, क्या होगा 16 का?
3 यूनिट, 9 यूनिट, 6 यूनिट, ठीक है। आपका P N Q 3 unit and then आपका बिटवीन पी एन आर 9 यूनिट, तो इसके बीच में ये 6 यूनिट, तो पूरा 6 प्लस 3, ठीक है। Mesogamy usually occurs in, mesogamy sorry commonly occurs in, hmm, बताओ, मीजोगैमी कॉमनली अकर्स इन किसमें होगा students? It is in Cucurbita, it is in Cucurbita. Now, which of the following is an example of isometric contraction? Isometric contraction का सबसे बढ़िया एग्जाम्पल क्या है? हम्म, भाई आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन, आप पुश कर रहे हो वॉल को, कंटिन्यूस यहाँ पर आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन है, बिल्कुल सिंगल प्लेन लाइन में कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, तो pushing against the stationary wall. Okay good, काफी बच्चे, बहुत सारे बच्चे सही कर रहे हो। Which of the following method involves transformation of host cells by inducing pores in plasma membrane to electrical impulse using calcium chloride? इसमें क्या कर रहे हैं हम? हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन में बड़ा होल कर रहे हैं जिससे कि हम होस्ट सेल को अंदर डाल सकें। ऐसे मेथड को क्या कहेंगे बताओ? हम्म, पहले इन क्वेश्चंस को कर लो फिर बता दूँगी, पहले इनको कर लो। किससे बोलेंगे भाई? आप इलेक्ट्रिक करंट से पोर क्रिएट कर रहे हो तो इलेक्ट्रोपोरेशन। माइक्रो इंजेक्शन में आप इंजेक्शन को यूज कर सकते हो और बॉलिस्टिक में गन मेथड को यूज करते हो, ठीक है। Acoustic zoning is a control measure of, हम्म, लिखो, acoustic zoning is a control measure of. बच्चों आ जाओ, जिसका छूट जाए वो रिकॉर्डेड देखना, पर लाइव खेलोगे तो ज्यादा अच्छा लगेगा। Acoustic zoning is a control measure of noise pollution. जब एक लिमिट, जैसे आपकी पर्टिकुलर रेंज है 50 डेसिबल से, अगर उस रेंज से आप ऊपर चले गए तो वो क्या हो जाएगी, जो, जो साउंड है वो नॉइस में कन्वर्ट हो जाएगी। Select the correct statement from the following. इन चारों में से करेक्ट स्टेटमेंट को बताइए। बिल्कुल हाँ, ग्रीन मफलर स्कीम से भी हो सकता है कि जिनके घर रेलवे स्टेशन के पास होते हैं वहां बड़ी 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 प्लांट्स उगाए जाते हैं, जिससे कि जो ट्रेन की आवाज है वो प्लांट से कटे और घरों में नहीं आए। हम्म, करेक्ट क्या है बताइए इसका, 21 का। भाई क्लासिकल टेक्सोनॉमी में बायोसिस्टमेटिक नहीं लगाया था, क्लासिकल टेक्सोनॉमी डायनामिक नहीं कवर कर रही थी, इवोल्यूशन भी। Modern taxonomy primitiveness, advancement, inter relationship, ये क्या कर रही है, जो, अ, टेक, जो आपकी क्लासिकल <coughs> मतलब एक मिनट सॉरी <coughs> करेक्ट क्या निकालना है कि मॉडर्न टेक्सोनॉमी इन सब में सब कुछ कवर कर रही है। ठीक है, चलो read the given statements. Coelenterate show polymorphism. In Pleurobrachia locomotion takes place by comb plates. In roundworm true coelom is present. Hmm, और parapodia respiratory organ found in arthropods. बताओ भाई, सीलियंट्रेट शो करते हैं, प्लूरोब्राचिया लोकोमोशन बाय कॉम्प्लेट्स, ठीक है। राउंडवॉर्म में ट्रू सिलोम नहीं होती है, parapodia respiratory organs in arthropod, no, only first and second are correct. ठीक है, match column 1 with column 2 and select the correct option from the given quotes. बताओ बताओ स्टूडेंट्स, कॉलम 1 को कॉलम 2 से मैच करो and select the correct option from the given quotes. Hmm, ए का क्या होगा? फिफ्थ वाला होगा, बी का फोर वाला होगा, ठीक है, सी का वन वाला होगा, डी का टू वाला होगा और ई का थ्री वाला होगा, ठीक है। Is it clear? तो द ऑप्शन बेस्ट क्या है? बी वन। चलो, two adjacent cells A and B are studied. Cell A का वाटर पोटेंशियल है नेगेटिव में माइनस टेन और बी का वाटर पोटेंशियल है माइनस फाइव। मूवमेंट किधर से किधर होगा? बहुत आसान और बढ़िया क्वेश्चन है। हम्म हम्म किधर से किधर होगा? किधर से किधर होता है? हायर से लोअर ना, तो ये हायर से लोअर बी टू ए। चलो select the correct match, select the correct match. बिल्कुल करेक्ट कौन कर रहा है? मतलब एक्चुअली इधर एक बायोमोलिक्यूल का टाइप दे रखा है और एग्जाम्पल दे रखे हैं, बताइए। हम्म भाई हेक्सोस में तो ये तीनों फिट नहीं बैठ रहे हैं, एसिडिक में ये तीनों नहीं, क्रोमेट बिल्कुल फिट, स्टेरॉइड में ये वाले बैठ रहे हैं। चलो, on exposure to a chemical mutagen, adenine is replaced by thymine in a DNA segment. It is the case. Thank you so much students for giving me such a warm welcome and respect. आप इतने सारे बच्चे आते हो, मेरे लिए यही बहुत है, मेरे लिए यही बहुत होता है कि आप लोग आते हो, ठीक है। बताओ क्या होगा 26 का? It is simply transversion. चलो, emasculation is not required in case of dash flowers for performing artificial hybridization. आप जानते हैं इमैस्कुलेशन होता है, बैगिंग होता है, तो कौन से फ्लावर में इसकी इतनी जरूरत नहीं होती है? हम्म? पपाया में ये नहीं कराया जाता है, ठीक है। जनरली इमैस्कुलेशन बैगिंग हम कब करेंगे? जब हम बाइसेक्सुअल को भी यूनिसेक्सुअल में कन्वर्ट करना चाहते हैं। Oxyhemoglobin dissociation curve shifts to right when? Lots of love from my side also, students.
चलो कहाँ जाएगा, कहाँ पर शिफ्ट होगा? हम्म, टेम्परेचर जब हाई होगा, नहीं सॉरी, कंसंट्रेशन CO2 का प्लाज्मा में बढ़ जाएगा और जब टेम्परेचर हाई होगा, लो में कभी भी ये राइट पे शिफ्ट नहीं होता है। Cyclosporin A prevent rejection of transplanted organs by, hmm hmm बताओ जल्दी जल्दी बताओ। Cyclosporin A prevent rejection of transplanted organs by destroying humoral, नहीं इसमें कोई रोल नहीं है। Destroying T humoral, humoral word जहां पर अगर रोल नहीं है। Destroying T cell mediated while sparing humoral, actually ये ओ है, ठीक है। चलो, which of the following holds true for monerans? Which of the following holds true for monerans? Holds true for monerans. Organelle nucleus is present, cell wall contains sporopollenin, sexual reproduction does not involve fusion of gamete, ribosome और ATS. क्या सबसे ट्रू uh, बैठ रहा है मोनेरन्स के लिए? Sexual reproduction do not involve fusion of gamete, बाकी तो तीनों स्टेटमेंट गलत हो गए हैं ना। The function of intracellular membranous is not to, the function of intracellular membrane is not to, hmm, is not to, बताओ। इंट्रासेलुलर मेम्ब्रेन का फंक्शन नहीं होता। स्टेब्लिश कंपार्टमेंट ओके, अंदर सेल ऑर्गेनेल का। Provide for the neat spatial organisation okay. Provide a system of channel for distribution okay. Keep the cell rigidly so that it does not collapse, hmm, ऐसा फंक्शन नहीं होता इनका, ठीक है स्टूडेंट्स। ये क्या होता है भाई? Ambidextrous, I don't know this term. Given below is the chemical structure of a plant hormone. Select the incorrect statement regarding it. ये एक प्लांट हार्मोन का स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो इसको जो भी प्लांट हार्मोन का स्ट्रक्चर है उसके बारे में क्या इनकरेक्ट है बताओ।
क्या होगा 32 का? क्या गलत है? ये फीमेल फ्लावर को नहीं प्रमोट करेगा। चलो, which of the following organisms reproduces asexually by fragmentation method? अरे भाई क्यों डर लग रहा है? डर तो नहीं लगना चाहिए, कोई डर नहीं लगेगा। आपका neet मस्त जाएगा। 13 तारीख को आप लोगों का neet इतना अच्छा जाएगा, मेरे को पूरी उम्मीद है और मेरी पूरी ब्लेसिंग से आपके साथ, आप सब खुश होकर आओगे वहां से। अब मुझे यहाँ से बैठ के नहीं पता कि किसका हो रहा है और किसका नहीं हो रहा है, लेकिन आप लोगों का neet का exam सबका बहुत अच्छा जाएगा, बहुत खुश होकर निकलोगे, ठीक है। बताओ, which of the following organism reproduce asexually by fragmentation method? Hmm, getting my point? All of these. हाँ देख लो डायग्राम, जो भी 32 का डायग्राम पूछा है देख लो फटाफट। Dikaryon stage during sexual reproduction occurs in. Hmm. Dikaryon stage during sexual reproduction occurs in, किसमें होता है? डायरेक्ट एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, पशीनिया में। चलो, refer to the following flow chart showing the blood clotting mechanism. First, second और थर्ड बताइए। फर्स्ट क्या होगा, सेकंड क्या होगा, थर्ड क्या होगा? अगर neet में ऐसा क्वेश्चन आएगा तो कितनी मिनट में आप इसको कर पाओगे, बताओ। हम्म, बताओ भाई। फर्स्ट क्या है आपका? थ्रोम्बोप्लास्टिन जो रिलीज करेगा, फिर थ्रोम्बिनेज जो इनएक्टिवेट हेपेरिन कर देगा, फिर कैल्शियम आयन जो कि थ्रोम्बिन को बना देगा, सी वाला। सिंपल रिएक्शन का फिल इन द ब्लैंक्स है। ओके चलो, match column 1 with column 2 and select the correct option from the given codes. बताइए गिवन कोड्स के बारे में बताइए।
इसमें ए का फोर आपको opening and closing of stomata में हेल्प कर रहा है, बी का one organisation of mitotic symbol, calcium तो यूज होता ही है, ठीक है। Magnesium formation of chlorophyll और मोलिब्डेनम नाइट्रोजनस मेटाबॉलिज्म, इजी है, फटाफट चलो। Which of the following is correct regarding follicular phase of menstrual cycle in human female? Menstrual cycle year long ये जो बैच कोर्स चल रहा है उसमें ऑलमोस्ट अगर कल भी मैं 2020 के लिए हुआ तो कुछ करवा दूंगी, फिर 12 तारीख से हमारा जो ईयर लॉन्ग वाला है उसको कंटिन्यू करेंगे क्योंकि वो सिलेबस बहुत पीछे हो जाएगा नहीं तो। ओके, हम्म, फॉलिक्यूलर फेज कहाँ तक चलता है? मेंस्ट्रुअल साइकिल के खत्म पांचवें दिन से छठे दिन से स्टार्ट हो जाएगा और थर्टींथ डे तक चलेगा। अभी मेंस्ट्रुअल साइकिल ही पढ़ाऊंगी ह्यूमन रिप्रोडक्शन में, इसी लेक्चर्स में पता चल जाएगा। If the sequence of coding strand in a subscription unit is, hmm, क्या होगा? Sequence of coding strand in a subscription unit is, तो एमआरएनए की सीक्वेंस क्या होगी? अगर आपकी डीएनए की ये सीक्वेंस है तो ट्रांसक्रिप्शन के बाद एमआरएनए की सीक्वेंस क्या होगी? हम्म, क्या करना है आपको? सिर्फ नाइट्रोजनस बेसिस को थ्री डैश से फाइव डैश एंड पे चेंज करना है ना, जब आप करोगे तो आपका ऑप्शन बी वाला आएगा। Match column one with column two and select the correct option from the given codes. बताइए गिवन कोड्स के बारे में बताइए। ए का क्या होगा आपका? पैप टेस्ट सर्वाइकल कैंसर में कराते हैं। बी का वन टेस्ट के बारे में बताया गया है। सी का टू विडाल टेस्ट टाइफॉइड में कराते हैं, ठीक है। ब्यूबोनिक प्लाग में ये वाला कराते हैं और मॉन्टेक टेस्ट ट्यूबरकुलोसिस में कराते हैं, टू वाला, ठीक है। चलो, read the following statement and select the incorrect one. Incorrect one को निकालिए। हम्म, little decomposition occur during formation of, uh, primary sludge. Okay, activated sludge possesses flocks of decomposer microbe. Formation of activated sludge aeration, yes, पर प्राइमरी स्लज में आपको ज्यादा एरेशन चाहिए नहीं, ये स्टेटमेंट गलत है। प्राइमरी स्लज को बनाने के लिए आपको सिर्फ फिल्टरेशन और सेडिमेंटेशन चाहिए। Select the correct option.
Select the correct option. Correct को बताइए स्टूडेंट्स। इसमें तो करेक्ट आपको दिख ही रहा है, कॉलीफ्लावर गलत लिखा है, रियोवायरस डबल स्ट्रैंडेड नहीं है, सिंगल है, रिट्रोवायरस आपका क्या है, सिंगल है। सबसे करेक्ट ये वाला है, ठीक है। चलो, which of the following is correct for a sanctuary? Sanctuary के लिए क्या करेक्ट है? हम्म, प्लस वन की क्लास कब? नहीं, प्लस वन की क्लासेस अभी नहीं लग रही हैं, वो मैं लगाऊंगी, अब मैं लगाऊंगी, ठीक है। स्पेशल क्लास पे तो आपको पता है रोज चार बजे neet की स्पेशल क्लास होती है। एक नया कोर्स स्टार्ट किया है, NEET rank up topic based और NEET रैंक अप एमसीक्यूज, ठीक है। आज नहीं हुई थी, बस कल से दोबारा स्टार्ट है, डाल दूंगी। तो वो neet जो रैंक अप वाली है उसमें आपको कभी जैसे कोई टॉपिक बढ़िया पढ़ लिया, कोई किंगडम पढ़ लिया, उसके कल क्वेश्चंस कर लिए। Okay, it is a topic based. और संडे को भी बहुत अच्छी अच्छी क्लासेस लगने वाली है। क्या सही है कि सेंचुरी में प्राइवेट ओनरशिप परमिटेड है? Sphegnogammy is found in, sphegnogamy किसमें पाई जाती है? बहुत इजी है, जिम्नोस्पर्म्स में भी, एंजियोस्पर्म में। इजी को देख लेते हैं। Which of the following groups include only ex situ methods of biodiversity conservation? हम्म, बताओ। एक्स सीटू में बाहर लेके आ रहे हो, गार्डन में लाए, पार्क में लाए, क्रायो प्रिजर्वेशन। चलो, select the incorrect difference between gymnosperms and angiosperms. Select the incorrect difference, ये जो दे रखे हैं इनके रेस्पेक्ट में इनकरेक्ट बताइए। हम्म हम्म sporophyll are aggregated to form cones, ठीक है। Ovules occur covered inside ovary, ovule occur covered नहीं, ऐसा तो कोई ऑप्शन नहीं होता है। Endosperm is triploid is a post fertilization structure, ovules are sessile. बताओ कौन सा वाला होगा? सेकंड और थर्ड गलत डिफरेंसेस हैं, डिफरेंसेस हैं, ठीक है। Which of the following plants produce orthodox seeds? Hmm? Which of the plants, plants produce orthodox seeds? बताओ, बताओ। हेलो एवरीवन, बताओ। ऑर्थोडॉक्स सीड किसमें होते हैं स्टूडेंट्स? लेग्यूम्स में। Okay, read the given statements, read the given statements, बताओ। Microtubule cause microcirculation by directing vesicles to particular direction. हाँ सही है। Microtubule are believed to cause cytoplasm, नहीं ये तो गलत है, तो सीधे सी वाला होगा ना। असर्शन सही है, रीजन गलत है, ठीक है। चलो, dash is located in non-appressed part of grana thylakoids, where dash is present in the appressed part of grana thylakoid. Phosphorylation is performed in collaboration of both of them. बताइए, इसमें फिल इन द ब्लैंक्स भरना है, सीधे एनसीईआरटी का है, दे देंगे ड्रेस कोड पे बता दूंगी मैं आप लोगों को, ठीक है। ड्रेस कोड पे मैं बता दूंगी, उसकी फिक्र मत करो। ड्रेस कोड तो पता ही चल गया होगा, ड्रेस कोड तो अभी तक पता ही चल गया होगा आप लोगों को जो बच्चे NEET दे रहे हैं। हम्म, क्या होगा? P S one located where is P S two non cyclic, तो इसका ऑप्शन क्या होगा स्टूडेंट्स? ए वाला, and it occur in non cyclic. चलो, human skin colour is controlled by, human के स्किन का कलर, कलर कहां से और कैसे कंट्रोल होता है बताओ। हम्म, कैसे कंट्रोल होता है, कितने पेयर्स से? तीन पेयर्स ऑफ पॉलीजीन्स, ठीक है। Which of the following in an example of conditioned reflex? Conditioned reflex का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है। हम्म, हेलो स्टूडेंट जो बाद बाद में ज्वाइन कर रहे हैं, लेट हो गए बच्चे आज काफी सारे, बताओ। It is riding a bicycle, क्योंकि बाकी क्या है unconditioned. The biggest difference between the flow of energy and the flow of chemical nutrients in an ecosystem is, हम्म, बताओ बिगेस्ट डिफरेंस क्या है फ्लो ऑफ एनर्जी और फ्लो ऑफ न्यूट्रिएंट्स में? Amount of energy is much greater, नहीं। Organism always need nutrient, they don't need energy, नहीं। Energy recycle but nutrient, and nutrient recycle हो सकते हैं पर एनर्जी नहीं हो सकती है, जबकि एनर्जी तो डिस्ट्रॉय भी नहीं हो सकती और फॉर्म भी नहीं हो सकती है, वो तो सिर्फ कन्वर्ट हो सकती है। नोटिफिकेशन नहीं आया, मैं तो एक एक वीडियो को पता नहीं कितनी बार टेलीग्राम पे डालती हूँ, नोटिफिकेशन तो आ जाना चाहिए, और दूसरे दिन का स्केड्यूल मैं आज ही डाल देती हूँ। हम्म, अब ठीक है, नहीं मिला तो मैं क्या बोलूं अभी तो। हम्म, क्या होगा 52 का students? Reptile got independent of water for survival and became true land animals because they possesses internal fertilization, shell deck, horny habitat. Yes, ये चारों, all of these तीनों adaptations हैं। Okay, thank you so much for giving me such nice. आज बच्चे बड़े अच्छे अच्छे कमेंट दे रहे, ma'am you are looking gorgeous, ऐसा वैसा ऐसा। Which of the following holds true for Whittaker five kingdom classification? बेटा यूट्यूब का तो पता नहीं है, लेकिन टेलीग्राम ज्वाइन करो, Meetu Bhawnani से टेलीग्राम ज्वाइन करो, उस पे आपको जल्दी नोटिफिकेशन मिलता है। ठीक है, मैं मानती हूँ चलो नहीं नोटिफिकेशन मिला, ये इस पे नोटिफिकेशन आता है टेलीग्राम पे। ठीक है, आई बात समझ में?
बताओ क्या होगा? Which of the following holds true for cell structure more complex, body organ protistan more complicated नहीं, members of plant and animal have differentiate ecological role due to their mode of nutrition. बिल्कुल बिल्कुल सही, सी वाला। सेलेक्ट द इनकरेक्ट स्टेटमेंट, इसमें से इनकरेक्ट निकालिए, इनकरेक्ट को निकालिए। हम्म, White fibrous occurrence symphysis okay, mucoid present umbilical okay, osteocyte protoplasmic process में होते हैं और ऑस्टियोसाइट गिव ऑफ लेकिन कॉन्ड्रोसाइट्स में होते हैं। Multipolar neuron have several axons and one dendrite and found in grey matter of brain. हम्म, ये तो गलत परिभाषा है ना मल्टीपोलर की। In case of gametophytic self incompatibility, hmm, In case of gametophytic self-incompatibility, pollen with S1 allele fails to germinate on stigma with genotype. Hmm. We have to solve 90 question. ये biology 90 question mock test है। Hmm. क्या होगा इसका? भाई self S1 allele fail to germinate on stigma with genotype, तो क्या होगा इसका? हम्म, इसका होगा S1 S2, सिंपल, यही जनरेशन कंसीडर करोगे। In humans, hyperdactyly, that is presence of extra fingers and toes, is determined by a dominant autosomal allele and the normal condition is determined by a recessive allele. Find out the possible genotypes of family members 1, 2, 3 in the given pedigree. बताओ, बताओ स्टूडेंट्स क्या होगा? अगर आप 1 2 3 को नॉर्मल एक पेडिग्री में प्लॉट करोगे तो क्या डालोगे आप इसको? हम्म, इधर आप डालोगे पीपी, ठीक है, देन अगेन आप डालोगे पीपी और फिर क्या होगा? रिसेसिवनेस एक्सप्रेस हो जाएगा PP. A double stranded DNA has 30% cytosine. What is the percentage of adenine in it?
बेटा क्वेश्चंस तो थोड़े इजी भी आ सकते हैं, टफ भी आ सकते हैं। इसे मैं तो जब से मॉक टेस्ट ले रही हूँ मिक्सचर ही करा रही हूँ। थोड़े मॉक टेस्ट इजी भी थे, अभी मैंने टफ डाले हैं। क्या आपको, क्योंकि पेपर क्या आने वाला है ये तो किसी को नहीं दिख रहा ना, तो माइंड को आप ऐसे प्रिपेयर करो कि टफ में भी हमें अच्छा करना है और कठिन में भी हमें अच्छा करना है। कैसे निकालोगे इसको बताओ? हम्म, क्या होगा 57 का? भाई हमें रूल से पता है ना, तो एडिनाइन 20% होगा, हमें परसेंटेज आता है ना निकालना। Which of the following is incorrect regarding anaphase stage of cell division? Anaphase stage से रिलेटेड ये गलत है, बताओ कौन सा गलत है स्टूडेंट्स? लास्ट वाला मॉक टेस्ट है ना, थोड़ा सा टफ डाला है मैंने। क्या गलत है? क्रोमोसोम जिंदगी में कभी सिंगल स्ट्रैंडेड नहीं दिख सकते हैं, यहां पर कभी नहीं दिखेंगे, ये ट्रिक है, लर्न कर लो। पर मैं सच कह रही हूं, आप सारे बच्चे जो भी neet 2020 दे रहे हो, भगवान करे सबका पेपर अच्छा जाए, और मुझे ऐसा लग रहा है सब खुश होकर आओगे। बोलते ना कि मैम एक होता है कि बहुत अच्छा पेपर बेकार, मुझे लगता है बोलना चाहिए हमें सेटिस्फाइड पेपर आना चाहिए, आएगा वैसा पेपर आएगा। In the process of animal evolution, the transformation of habit from water to land was assisted by. हाँ, तो अगर मेरे टेस्ट टफ में आपके इतने मार्क्स आते हैं तो अगर वहां इजी आएंगे तो डेफिनेटली आपका neet हो जाएगा। हम्म, क्या होगा इसका? इवोल्यूशन के बेसिस पर डेवलपमेंट ऑफ शेल्ड एग्स भी होगा और हॉर्नी स्केल्स भी होगा। ठीक है, चलो। Which of the following holds true for pachytene stage of meiotic cell division? Which of the following holds true for pachytene stage of meiotic division? Meiosis पे pachytene से रिलेटेड क्या सही है? सब अच्छा होगा बच्चों, एट द एंड सब कुछ अच्छा होगा। अभी कोई फालतू बातें मत सोचिए, मॉक टेस्ट अटेंड करिए, उसके बाद जो भी आपका टाइम टेबल है प्रोसीड करिए। कल मैं भी कुछ और खिलवाती हूँ या कुछ अच्छा करने की कोशिश करते हैं।
क्योंकि 12 तारीख से तो फिर ये जो बैच कोर्स है ईयर लॉन्ग उसका छूटे हुए टॉपिक स्टार्ट कर लेंगे, ठीक है। बताओ ट्रू क्या है? जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन कौन से स्टेजेस में होगा? पैकाइटीन में। याद है ना जब मैंने ह्यूमन रिप्रोडक्शन पढ़ाया था तो मैंने कहा था कि जो डिवीजन है ओवा में वो पैकाइटीन में बंद हो जाएगा, ठीक है। Cadmium pollution causes, cadmium pollution causes, simple है ना, इटाई इटाई डिजीज। चलो, which of the following holds true for gel electrophoresis? हम लोग जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस कराते हैं डीएनए सेगमेंट्स को सेपरेट करने के लिए, ठीक है। Which of the following holds true for gel electrophoresis? बताओ। True for separate DNA fragment on their charge, no. Smaller DNA fragment move slower than larger, no. DNA positively toward cathode, नहीं. Separated DNA fragment can be seen by staining with ethidium bromide. जो भी आपके डीएनए फ्रेगमेंट वेट के हिसाब से कैथोड से एनोड पे जा रहे हैं, उसके बाद वो कैसे नजर आएंगे? जब आप उन्हें इथिमियट ब्रोमाइड से कलरेशन करोगे। चलो, effective filtration pressure in glomerulus, ये in glomerulus is caused by, बताओ किसकी वजह से होगा? क्योंकि जो एफरेंट आर्टरियोल का डायामीटर है वो इफरेंट से क्या है, बड़ा है, तो एकदम यहां पर प्रेशर चेंज हो जाता है। पर यहां से बड़ी में आया, अब ग्लोमेरुलस तो टफ टफ कैपिलरीज है, तो एकदम घुसा तो प्रेशर जनरेट हुआ, इसकी वजह से प्रेशर, वो बोलते हैं ना फिल्ट्रेशन अंडर हाई प्रेशर होता है, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, ठीक है। अभी 11 स्टार्ट करूंगी, ईयर लॉन्ग तो सब समझ में आएगा। Bicarpellary syncarpous superior ovary with swollen placenta and obliquely placed carpel, sorry, found in, Found in किसमें पाया जाएगा? सोलेनम जीनस में, Solanum tuberosum, Solanum melongena. Delta cells of islets of Langerhans secrete, क्या secrete? Delta cell, alpha glucagon, beta insulin, delta somatostatin. और एक पीपी सेल्स होते हैं ना, पैंक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड। चलो, implantation of blastocyst at an abnormal site in the uterus is prevented by, is prevented by, कौन प्रिवेंट करता है एबनॉर्मल पे? कौन सी लेयर? जोना पेल्यूसिडा। चलो, the females are heterogametic in, females heterogametic किस सिचुएशन में होंगे? हम्म, फीमेल्स आर हेटेरोगैमेटिक इन कौन से सिचुएशन में है? हम्म, यस, बर्ड्स के केस में अलग अलग गैमीट्स आपको फीमेल्स के केस में बताया जा रहा है। Refer to the given picture, ये पिक्चर दे रखा है organism 1 and organism 2। Which of the following holds true for organism A and B? बताओ इसका क्या होगा स्टूडेंट्स? ये दोनों फाइलम, दोनों ऑर्गेनिज्म फाइलम मोलस्का का साफ ही दिख रहा है, शंख की तरह है। Which of the following is responsible for higher proton concentration in thylakoid lumen? Hmm?
Thylakoid lumen. Hmm. Which of the following responsible for higher proton concentration in thylakoid lumen? क्योंकि ल्यूमन H plus ion ले सकते हैं स्प्लिटिंग ऑफ वाटर से, ठीक है। NADP, uh, reductase situated on the outer side of thylakoid, okay. Primary acceptor of electron located on outer side of thylakoid membrane, transfer electron, बिल्कुल सही है, सारे के सारे सही हैं। 70, ठीक है, 90 क्वेश्चन करने हैं, 70 पे पहुंच चुके हैं। Which of the following is example of sex monosomy in humans? Sex monosomy in humans is an example of sex monosomy. Class का टाइम क्या है? रोज 8 बजे। वैसे ये ईयर लॉन्ग बैच है 2021 के लिए, पर इसी में ही मैं 2020 का मॉक टेस्ट करा रही हूँ। बीच में स्पेशल क्लासेस भी थी और लंबी लेक्चर लेना था तो नहीं मिल रहा था टाइम, इसलिए इसी में डाल दिया। ये आखिरी मॉक टेस्ट है 2020 वालों के लिए। कल देखते हैं कुछ या तो ऐसे डिस्कशन टाइप ले लेंगे या कुछ और अच्छा कर लेंगे, ठीक है। फिर 12 तारीख को कोई मॉक टेस्ट नहीं है, चिल रही है, रिलैक्स रही है, कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है उस दिन। 13 तारीख को एग्जाम देखी आई और एग्जाम के बाद भी मस्ती से पार्टी करना अपने घर पर, कोविड में बाहर मत जाना क्योंकि रिलैक्स रहना माइंड से, जैसा पेपर जाएगा देखेंगे, पर रिलैक्स रहना बहुत जरूरी है उस दिन, ठीक है। क्योंकि हाय तौबा से सिर्फ बिगड़ेगा ही सब कुछ। किसमें? टर्नर सिंड्रोम में। बच्चों अगर आपको और डाउट क्लियरिंग और भर भर के आपको क्वेश्चन बैंक चाहिए तो बेटा उसके लिए तो आपको Subscription लेना है neet ug का, 1 साल 2 साल का। MB10 मेरा कोड है, ठीक है। यूनिवर्सल कोड भी है, आप किसी भी कोर्स पे अप्लाई करें, MB10 code apply करके आप 10% डिस्काउंट ले सकते हैं। पर neet ug में अगर आपको मेरे प्लस के बैच में पढ़ना है तो ये कोड आपको डालना है, ठीक है। Unacademy Learning App को इंस्टॉल करने के बाद आप Subscription लेंगे, और जिनके पास ऐप है वो अपडेट करें क्योंकि लाइव क्विज का ऑप्शन भी आ चुका है, वो भी खेलेंगे हम लोग। बताओ साल वन कौन से को तोड़ेगा? साल वन किसको तोड़ेगा? बिल्कुल सही सीक्वेंस है। और ये क्या है आपका, एक तरीके से एंडोन्यूक्लिएस है। Now, which of the following holds true for the type of inflorescence shown in the picture? ये पिक्चर दे रखा है, इसमें बताइए कौन सा इनफ्लोरेसेंस होगा।
हम्म, बताओ इसमें क्या होगा? Peduncle is reduced and flattened to form receptacle. Select the hormone which is secreted by duodenum and inhibits gastric secretion and motility. हम्म, बताइए 73 का क्या होगा? हार्मोन सिक्रीशन के बारे में बात कर रहे हैं, एंजाइम नहीं, एंटेरोगैस्ट्रॉन। चलो, refer the given figure and answer the question that follows. Which of the following holds true for X and Y plants? ये आपका X plant है, ये आपका Y plant है, ठीक है। अब बताओ which of the following holds true for X and Y plants? हम्म, क्या चीज दोनों के लिए सही होल्ड कर रही है और स्टेटमेंट में लिखी हुई है? हम्म, plant leaf of plant Y show Kranz anatomy नहीं, X show rate of photo respiration, दोनों फोटो रेस्पिरेशन नहीं बता रहे हैं, ठीक है। X perform photosynthesis, Y perform even no. क्या होगा 74 का? Plant X show high tolerance to temperature, salinity aridity, while high reproductivity compare to plant Y. Match column 1 with column 2 and select the correct option from the codes below. बताओ। Trypanosoma, parasitic protozoan, Euglena, mixotrophic nutrition, Trichonympha, symbiote in intestine of termites, and dinoflagellate, photosynthetic protozoan. चलो, it is a large elongated sac-like structure present beneath utricular gland and ejaculatory duct in cockroach. The secretion of this gland forms the outermost layer of spermatophore. It is. <coughs> Sorry. <coughs> So sorry students.
बताओ। It is simply phallic gland ना, it is simply phallic gland. Which one of the following hormones never reaches to cytoplasm? ऐसा हार्मोन जो कभी साइटोप्लाज्म में रीच नहीं करता है, मतलब वो रिलीज ही नहीं होगा वहां से, वहीं वहीं एक्टिविटी करता रहेगा। Follicular stimulating hormone. The syncytiotrophoblast cells of blastocyst secrete, sorry, क्या सिक्रीट करेगा जिससे प्रेगनेंसी भी कंफर्म होगी? HCG, human chorionic gonadotropin. Which of the following holds true for a dicot stem? Holds true for dicot stem. Hmm? बिल्कुल डाइकॉट स्टेम के लिए ट्रू है स्टूडेंट्स। ये तो लाइन मैंने जब आपको, अच्छा किसी ने अगर मेरे वन शॉट वीडियो मिस कर दिए हैं तो वो अनअकैडमी पे जाओ, Let's Crack NEET UG channel को सब्सक्राइब करो, उसमें आपको दिखेंगे पूरा एनाटॉमी का वन शॉट वीडियो लिया है मैंने, पूरे रिकॉर्डेड लेक्चर्स को पढ़ो। Conjoint, collateral and open. 80 question, 10 और करने हैं। इन्फ्लेशन और एबनॉर्मल डिस्टेंशन ऑफ ब्रोंकियोल्स और alveolar sacs is known as, hmm, अलग तरीके से फूल गए हैं, इन्फ्लामेशन हो गया है, या तो इंडस्ट्रीज में होगा या in the case of cigarette smoking में होगा, तो एम्फाइसीमा। चलो, during second and third trimester of pregnancy the major source of oestrogen and progesterone is, क्या होगा? अब जब प्रेगनेंसी हो चुकी है तो कौन हार्मोन्स को कर सकता है? एक प्लेसेंटा ही तो है जो कर सकता है। Which of the following is not present in phylum Porifera? क्या चीज पोरीफेरा में नहीं हो सकती? कैनाल सिस्टम है, कोइनोसाइट्स हैं, जेम्यूल्स भी वो यू नो जेम्यूल्स के थ्रू रिप्रोडक्शन कर सकती है, फ्लेम सेल्स नहीं है। ठीक है। आर स्ट्रेटेजीज टेंड टू, Our strategies tend to short lifespan, relatively smaller organism, large number of offspring, all of these, बिल्कुल। Periodic abstinence, periodic abstinence. हम्म, अच्छा बच्चों ये थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक है, मैं लिख देती हूँ। पीरियोडिक एब्स्टिनेंस और रिदम, ठीक है, पीरियोडिक एब्स्टिनेंस और रिदम मेथड, ये रह गया, कुछ स्पेलिंग मिस्टेक है। Of birth control is based on following facts. अब बताओ, पीरियोडिक एब्स्टिनेंस और rhythm method of birth control is based on following facts. अब बताइए, बताइए 84 का क्या होगा? कहां देख सकते हैं हम लोग रिदम मेथड में? जब मेंस्ट्रुअल साइकिल का फोर्टीन्थ डे होगा, fourteenth. A hemophilic man is married to a normal woman. What could be assumed about their progeny? एक हीमोफिलिक मैन है, उसने नॉर्मल विमेन से शादी करी है, प्रोजेनी किस तरीके की आ सकती है? हम्म, बताओ। नॉर्मल तो हो नहीं सकता है, ऑल प्रोजेनीज नॉर्मल हो नहीं सकती हैं, ऑल नॉर्मल मेल प्रोजेनीज हो सकती हैं, ठीक है, and all carrier female progenies. Hmm, या 50% haemophilic male and normal progeny, all normal male progeny या 50% हीमोफिलिक। कौन सा सबसे बेस्ट ऑप्शन है? सबसे बेस्ट कौन सा है मुझे बताओ। हम्म, हाँ, इसका बेस्ट ऑप्शन बी वाला है। Which of the following is the main cause of allopatric speciation? Allopatric speciation बताओ। एलोपेट्रिक स्पेशिएशन किस पे डिपेंड है? जियोग्राफिक आइसोलेशन पर। Polymerase chain reaction can be used in the case of gene therapy में, ये तो बाकायदा हम लोगों ने पढ़ा ही था, prenatal diagnosis, DNA fingerprinting, all of these. Which of the following is an example of anthropogenic biome? Hmm?
क्या होगा स्टूडेंट्स 88 का? It is cropland, anthropogenic, man made ने बनाया है। Select the incorrect match from the following. Incorrect बताइए, इनकरेक्ट बताइए भाई। Transgenic sheep human gene for, ठीक है। Transgenic chicken non virulent gene of avian leucosis, transgenic pig contain Rosie contain human gene for A one antitrypsin. ये क्या है? इनकरेक्ट मैच है। Last question for this last mock test. The open ocean and tropical rainforest are two largest contributors to net primary productivity because hmm, हम्म, क्या दिक्कत है 85 में? हम्म, क्या होगा 90 का? क्यों इन दोनों के केस में एनपीपी ज्यादा होता है? भाई बोथ हैव हाई रेट नहीं, कवर लार्ज एरिया से, ठीक है। Ocean cover a large surface area and tropical rain forest is high rate of productivity. जितने ज्यादा प्लांट होंगे उतना अच्छा फोटोसिंथेसिस होगा, जितना ज्यादा जीपीपी होगा रेस्पिरेटरी लॉस के बाद आप एनपीपी निकाल लोगे, ठीक है। गेटिंग माय पॉइंट स्टूडेंट्स? तो ये रहा आपका आज का mock test, last mock test. तो ये हमारे जो रोज ईयर लॉन्ग वाले बैच कोर्स में आ रहा है। कल क्या बेस्ट दे सकती हूँ देखती हूँ, गाइडलाइंस वगैरह कुछ इस बारे में बात कर लेंगे। तो बच्चों अगर आपको NEET UG का Subscription लेना है और मुझसे साल भर की तैयारी।